नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे ग्रीन ऑयल कंपनी के बारे में। इस कंपनी का डिटेल एनालिसिस करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, उसी बेसिस पे स्टॉक को देखेंगे कि ये स्टॉक में अभी क्या खरीदारी कर सकते हैं या तो फिर इंतजार करना चाहिए। अभी दो ट्रेडिंग सेशन में ये स्टॉक में भारी गिरावट देखने को मिला है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, इससे पहले यहाँ पे यहाँ पे एशियन पेंट का भी वीडियो पोस्ट किया हुआ है, उसका वीडियो जाके जरूर देख लीजिए। यहाँ पे कौन सा लेवल पे आपको बाइंग करना है और ट्रिडेंट का स्टॉक है, काफ़ी सारे फ्रेंड्स का ये सवाल था कि ये स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, तो उसके बारे में बताया हुआ है। और आपके पोर्टफोलियो में जो भी स्टॉक है तो आप आके यहाँ पे जरूर देख सकते हैं। आप इसे सिंपली आके अगर यहाँ पे भी टाइप करेंगे आपका जो भी कंपनी का स्टॉक का नाम है तो उस उस स्टॉक का नाम लिखेंगे। ये सपोज आरवीएनएल का आपको एनालिसिस देखना है, यहाँ पे आरवीएनएल लिखेंगे, उसके साथ में अगर swingtrade लिख देंगे तो यहाँ पे इस चैनल पे जो भी आपको एनालिसिस होगा तो आपको टॉप में शो कर लेगा। ठीक है, तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं काफ़ी सारे स्टॉक का एनालिसिस किया हुआ है, आप जरूर विजिट करना चाहिए। तो यहाँ पे अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी दो ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे भारी गिरावट देखने को मिल रहा है और ये जो हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है यहाँ तक आ चुका है। तो अभी हमें क्या करना चाहिए, तो उसका फंडामेंटल पहले एक बार देख लेते हैं। कंपनी जो है, कंपनी बीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। तो ये स्टॉक का अगर पी देखेंगे अभी भी सेवेंटी का पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है और आरओसी अगर देखेंगे ट्वेंटी थ्री का आरओसी है, ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का आरओसी है। कंपनी के ऊपर डेट नहीं है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। तो यहाँ पे स्टॉक का जब ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, नियरेस्ट ऑल टाइम हाई के पास में है, जो कि दो हज़ार पच्चीस स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है अठारह सौ दस पे। तो ये जो कंपनी का मेन बिजनेस है, अगर आप देखेंगे एब्रेसिव, सेरामिक्स, उसके साथ में प्लास्टिक एंड आईटी सर्विस भी प्रोवाइडिंग करती है, इसके सेक्टर में कंपनी है। तो इस हिसाब से अगर कंपनी का यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट में अभी 500 करोड़ का दिसंबर का क्वार्टर में सेल्स देखने को मिला था। तो उस हिसाब से अगर प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे 70 करोड़ का प्रॉफिट भी देखने को मिला था। और कंपनी यहाँ पे लगातार यहाँ पे बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा था। तो यहाँ पे सेल्स के बारे में भी देखेंगे, सेल्स भी बढ़िया इंप्रूवमेंट था। अगर यहाँ पे इसी हिसाब से प्रॉफिट देखेंगे लास्ट चार क्वार्टर में यहाँ पे 286 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और उसी हिसाब से अगर सेल्स के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 1963 करोड़ का सेल्स भी देखने को मिला है। अभी तक का कंपनी में सबसे हाईएस्ट सेल्स पोस्ट किया है। तो अगर आप देखेंगे कुछ दिन से लगातार यहाँ पे कंपनी का सेल्स इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। यहाँ पे देखिए बारह सौ तिरसठ करोड़ का, उसके बाद में यहाँ पे चौदह सौ इकतीस करोड़ का, इसके बाद में यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी एट, उसके बाद में पंद्रह सौ अस्सी, सोलह सौ अड़तीस, अभी उन्नीस सौ तिरसठ। इसी हिसाब से अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे एक सौ पचास, one sixty seven, one eighty three, two thirty nine, two eighty six, इस हिसाब से लगातार यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी ग्रोइंग होते जा रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कंपनी ने बहुत भारी तेजी भी दिखाया था। यहाँ पे एक साल में 99% परसेंटेज का रिटर्न दिया था और तीन साल में 45% परसेंटेज सी का रिटर्न दिया था। उसी के साथ में पाँच साल में थर्टी सेवन परसेंटेज का रिटर्न दिया था सी जी आर का हिसाब से, यहाँ पे दस साल में थर्टी परसेंटेज का सी जी आर रिटर्न दिया है। कंपनी ने लगातार एक Multibagger रिटर्न दिया है। तो इस हिसाब से अगर कंपनी का हम अगर देखेंगे, यहाँ पे रिजर्व जो है कंपनी के पास में रिजर्व हर एक के ईयर में बढ़ते जा रहा है, तो अभी तेरह सौ चालीस का रिजर्व आगे पहुँच चुका है। तो यहाँ पे दो हज़ार दस को अगर आप देखेंगे थ्री ट्वेंटी एट करोड़ का ओनली कंपनी के पास में रिजर्व था। तो इस हिसाब से अगर हम बोरोइंग के बारे में बात करेंगे, बोरोइंग कंपनी के ऊपर इतना ज़्यादा नहीं है, ओनली टेन करोड़ का यहाँ पे बोरोइंग है। उसी के साथ में कंपनी का अगर सी डब्ल्यू I P के बारे में बात करेंगे जो कि वर्क इन प्रोग्रेस में है, तो वहाँ पे थर्टी सिक्स करोड़ का सी डब्ल्यू I P भी है इसके साथ में। और कंपनी में अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, कंपनी में इन्वेस्टमेंट भी बढ़ रहा है, यहाँ पे सिक्स फोर्टी फाइव करोड़ का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कंपनी के साथ में है। तो यहाँ पे कैश फ्लो भी ठीक है। तो यहाँ पे उसके साथ में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग का, प्रमोटर होल्डिंग जो है ना ये बहुत ज़बरदस्त होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिल रहा है डीआई के पास में, फिफ्टीन परसेंटेज डीआई के पास में, उसी के साथ में प्रमोटर के पास में फिफ्टी एट परसेंटेज का स्टेक है। उसी के साथ में यहाँ पे अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे इस कंपनी में, यहाँ पे एफ आई हमेशा हिस्सेदारी बढ़ाते जा रहे हैं, अभी seven point zero five percentage का हिस्सेदारी एफ आई के पास में है। तो इस हिसाब से डीआई के पास में फिफ्टीन परसेंटेज का हिस्सेदारी है, पब्लिक के पास में नाइनटीन परसेंटेज का हिस्सेदारी है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे ट्रेल डाउन करके पब्लिक के पास में नाइनटीन परसेंटेज का हिस्सेदारी है। तो इस हिसाब से कंपनी ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करेंगे, यहाँ पे कंपनी ने 1.65 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला था तीस रुपये का, तो यहाँ पे 53 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है। Forty one thousand two eighty four quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। उसी के साथ में ट्वेंटी वन थाउजेंड क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, एक बेहतरीन डिलीवरी यहाँ पे उठाया गया है। तो इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे, हमेशा आप कोई भी स्टॉक में जब मोमेंटम में होता है, हमेशा मैं आपको बोलता हूँ कि कभी ना कभी कितना अच्छा सा स्टॉक क्यों ना हो जाए, कभी ना कभी कंसोलिडेशन में करेक्शन में जरूर आएगा, उसी टाइम का हमें इंतजार करना है, ठीक है। अगर आप मोमेंटम ट्रेडर है तो ठीक है, आप इसी के साथ में चल सकते हैं, जैसे कि सेवन डेज का मूविंग एवरेज को ब्रेक किया, नहीं तो ट्वेंटी डेज का मूविंग एवरेज को ब्रेक किया तो इमीडिएटली आप निकल सकते हैं, तो आपका रेशियो हो सकता है। लेकिन हम जो हमेशा जब वैल्यू बाइंग की बात करते हैं, सही सही प्राइस में सही स्टॉक को लेना, हर एक स्टॉक का क्वालिटी कितना अच्छा क्यों ना हो जाए, लेकिन सही प्राइस पे हमें बाई करना है, ये मेरा मेथड है। तो अगर आपको इसके हिसाब से अगर चलना है तो आप बिल्कुल यहाँ पे आ सकते हैं, फ्रीली सीख सकते हैं कैसे मैं स्टॉक को सिलेक्शन करता हूँ, उसी के साथ में कौन सा स्टॉक में किस लेवल पे बाइंग करता हूँ, ये सारा चीज़ अगर आप यहाँ पे आएंगे ना, यहाँ पे काफ़ी सारा चीज़ आप बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं। यहाँ पे Screener में उसके साथ में Technical Chart पैटर्न कैसे मैं ऐसे रीड करता हूँ यहाँ पे, ठीक है, कैसे मूविंग एवरेज सेट करते हैं, कैसे यहाँ पे आर एस आई सेट करते हैं, ये सारा चीज़ आप यहीं से आके सीख सकते हैं। दोनों फोल्डर को अगर प्लेलिस्ट को आप देख लेंगे काफ़ी सारा चीज़ सीखने को मिल जाएगा। उसी के साथ में आप डिस्क्रिप्शन में भी आ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा।
उसी के साथ में आप यहाँ पे जाके चेक कीजिए ना, यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू स्टॉक जो मैं बता रहा हूँ यहाँ पे एक्चुअल सही में एक्चुअल प्रॉफिट आ रहा है कि वैसे ही वीडियो पोस्ट किया हुआ है, आप जाके जरूर चेक कीजिए। अगर आपको लगता है बैक टेस्ट करके जरूर देखिए, आपका इन्वेस्टमेंट करने से पहले बैक टेस्ट जरूर कर लीजिए कि जो मैं बताया हूँ वहाँ पे कुछ है कि मतलब प्रॉफिट आ रहा है कि वैसे ही वीडियो पोस्ट किया हुआ है, तभी तो आप बिल्कुल आप अपना खुद का एनालिसिस करके फिर उसी स्टेप लेंगे ना। तो यहाँ पे पोर्टफोलियो रिव्यू भी आप जरूर जाके देख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास में टाइम नहीं है, आप ये सारे चीज़ करने के लिए आपके पास में टाइम नहीं है, तो आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मुझे मैसेज करके मेरे साथ में पर्सनल जुड़ सकते हैं। वहाँ पे क्या बेनिफिट मिलेगा, वहाँ पे यही बेनिफिट मिलेगा कि आपको एवरी वीकेंड में चार्ट मिल जाएगा और चार्ट में बाइंग लेवल बता देंगे, वहाँ पे आपको टारगेट के साथ में मिल जाएगा। तो कौन सा टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, ठीक है, कितना परसेंटेज का पोटेंशियल है, तो फंडामेंटली सारे स्ट्रांग वहाँ पे सारे स्ट्रांग शेयर बताते हैं वहाँ पे। तो वहाँ पे आप बिल्कुल एक कैसे आपको पोर्टफोलियो बनाना है सारे चीज़ वहाँ पे आपको बताएंगे, ठीक है। डायरेक्टली फ़ोन पे भी ये बात कर सकते हैं। अभी इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टॉक में अभी हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के पास में चल रहा है। इस हिसाब से अगर आरएसआई की बात बारे में बात करेंगे, आरएसआई अभी अड़तालीस पे अभी आरएसआई चल रहा है। मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में आपको अगर पोजीशन बनाना है तो मौका तो जरूर मिलेगा, ऐसा नहीं कि मौका नहीं मिलेगा। अगर इस स्टॉक में मौका मौका नहीं मिला तो दूसरा स्टॉक में मौका मिलेगा। हमारे पास में अपॉर्चुनिटी की कभी कमी नहीं है, आपको ऐसा सोच के चलना है, अपॉर्चुनिटी मार्केट में बहुत है, ठीक है। सही अपॉर्चुनिटी सही टाइम पे आपको सही स्टॉक में एंट्री लेना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि आपके हाथ से स्टॉक निकल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं। ऐसा अगर करेंगे तो फिर फंस जाएंगे, ठीक है। हमेशा कितना अच्छा सा स्टॉक क्यों ना हो जाए तो आपको अपॉर्चुनिटी जरूर मिलेगा। देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के साथ में बताता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद में हम उसका एग्जाम्पल लेंगे बजाज फिनसर्व के बारे में। मैंने एक बार बताया था ना बजाज फिनसर्व में, तो उसका एग्जाम्पल ही लेंगे। ये स्टॉक में मुझे ऐसा लग रहा है अगर आपने पोजीशन बनाना है तो अभी स्टॉक में गिरावट जरूर आएगा, तो उसका इंतजार करना चाहिए। कौन सा लेवल पे आएगा वो लेवल के बारे में भी बात करेंगे। अभी स्टॉक इस लेवल तक जरूर आ सकता है, जिस हिसाब से स्टॉक ने मोमेंटम रिटर्न दिया है, देखिए कितना ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे कोविड के बाद में स्टॉक में भारी मोमेंटम देखने को मिला था और स्टॉक ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न भी दिया है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक फोर हंड्रेड परसेंटेज का रिटर्न दिया है, ठीक है। तो जब इतना बड़ा सा रिटर्न दिया है दो साल में स्टॉक, तो कंसोलिडेशन कभी ना कभी आएगा, क्योंकि हम हमेशा बात करते हैं थर्टी परसेंटेज का, लेकिन यहाँ पे स्टॉक ने दो साल में चार सौ परसेंटेज का रिटर्न दिया है, ठीक है। उस इतना बड़ा रिटर्न देने के बावजूद भी अभी भी कोई लॉस में है तो फिर वो प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आपको अगर इसमें वैल्यू बाइंग करना है, अगर सही टाइम पे अगर एंट्री लेना चाहते हैं तो आपके लिए एक लेवल सही हो सकता है, जो कि फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी सेवन का, ठीक है, पंद्रह सौ पचास से लेके साठ का लेवल पे आप एंट्री ले सकते हैं। और उसका जो टारगेट आप लेके चलेंगे, यहाँ तक का टारगेट आप लेके चल सकते हैं, ठीक है।
अगर यहाँ तक का टारगेट लेके चलते हैं तो एक बढ़िया सा गेन आपको इजीली मिल सकता है, ठीक है। विद इन सिक्स मंथ्स में ये आपका टारगेट अचीव हो सकता है, लेकिन वक्त से पहले आपको बिल्कुल एंट्री नहीं लेना है, ठीक है। मैं आपको पहले से बोल रहा हूँ, ये जो स्टॉक है यहाँ तक जरूर मुझे लगता है एक बार आ सकता है। जिस हिसाब से मोमेंटम इतना बड़ा रिटर्न दिया है, ये स्टॉक बिल्कुल यहाँ तक जब आएगा तो यहीं से आपको बाइंग करना है, तो उसी के साथ में ये टारगेट लेके चलना है। ये टारगेट तक अगर चलते हैं तो आपको बड़ा ईजिली एक अच्छा सा गेन मिल सकता है देखने को। तो सिक्स मंथ्स में आपका टारगेट अचीव हो सकता है, ठीक है। कितना परसेंटेज का गेन है उसके बारे में भी बात करेंगे। अगर वहाँ तक आप, अगर आप बने रहते हैं स्टॉक में, सिक्स मंथ्स में आपको अराउंड ट्वेंटी वन परसेंटेज का गेन मिल सकता है। उससे पहले भी मिल सकता है, ऐसा कोई गारंटी नहीं है कि सिक्स मंथ्स ही लगेगा, ऐसा हो सकता है थ्री मंथ्स में भी आपका टारगेट अचीव हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसी टाइम पे ही आपको एंट्री लेना है, तो यहाँ तक का टारगेट लेके चलना है, तो आपको इस लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है, तो कि swingtrade में एक बढ़िया सा मुनाफा देखने को मिल सकता है। जो लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में लेना चाहते हैं तो इस लेवल पे आप लेके चल सकते हैं, और उसी के साथ में आप टारगेट, आप तो लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हैं ना, तो हमेशा के लिए, तो यहाँ पे थोड़ा सा क्वांटिटी बाई करके चल सकते हैं, ठीक। तो इस हिसाब से ये स्टॉक में ये बाइंग लेवल मुझे नज़र आता है कि इस लेवल तक जरूर आ सकता है, टेक्निकल के हिसाब से मुझे ऐसा पता चल रहा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को तो जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल के साथ जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसी के साथ में फ्रेंड्स लोग को भी फॉरवर्ड कीजिए वीडियो, ताकि उनको भी इसके बारे में पता चल सकता है। उसके साथ में अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, कैसे swingtrading करते हैं, कैसे थर्टी परसेंट गेन करते हैं, वो सारे चीज़ के लिए आप बिल्कुल वहाँ पे मेरे साथ में ज़रूर जुड़ सकते हैं। और, और ये बात करेंगे हम जो थर्टी परसेंट का जिक्र हो रहा है ना, थर्टी परसेंट में एक्चुअल कितना परसेंटेज बनता है वहाँ पे एक गेन होता है। देखिए सिंपल है, थर्टी परसेंट में आप अगर ज़बरदस्त गेन है, थर्टी परसेंट की जहाँ मैं बात करता हूँ ना, वो बढ़िया सा परसेंटेज होता है, ऐसा कम मत समझिए उसको। थर्टी परसेंट गेन अगर लेके चलेंगे दस साल में आपका एक लाख के इन्वेस्टमेंट से अगर लमसम करके चल रहे हैं, आपको थर्टीन पॉइंट सेवन एट हो रहा है, मतलब फोर्टीन लाख, फोर्टीन टाइम्स आपका मल्टीपल हो रहा है कैपिटल, ठीक है। और इसी को टाइम पीरियड अगर आप लेके बीस साल तक चलेंगे ना, तो बीस साल में आपका वन करोड़ नाइन्टी लाख रुपए हो सकता है, ठीक है। लेकिन वो कंसिस्टेंसी के साथ में आपको करना है, सही टाइम पे एंट्री लेना है, सही स्टॉक में एंट्री लेना है और सही टाइम पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है। ये लगातार करते रहेंगे तो लगातार आपका पोर्टफोलियो ग्रो होते चलेगा। और जॉब के साथ में आप ये कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आपको जॉब छोड़ के स्पेशली ये काम करना है, ऐसा नहीं है। जब आपका पोर्टफोलियो एक सही साइज का हो जाएगा तो उस टाइम पे आप रिस्क ले सकते हैं, बिल्कुल आप इसके ऊपर डिपेंडेंट होकर फाइनेंशियली फ्रीडम पा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सर्टन अमाउंट उसके लिए चाहिए, ठीक है। तो आप धीरे धीरे स्टार्ट कीजिए, इनिशियली स्टार्ट कीजिए, बहुत ज़बरदस्त पोर्टफोलियो आपका बनेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।